हेलो फैंड्स, वेलकम टो विपरास किचन लैब, आज हम देखेंगे एक किचन टिप अक्सर हम चावल, डाले, बिन्स, इनको धोने के बाद ये पानी सिंक में फैक देते हैं इस पानी का बहुत सारा उप्योग होता है अगर आप रनिंग वाटर में धोते हो याने नलके के नीचे धोते हो तो आपको एक बड़ा बरतन रखना है नीचे ताकि आप जो भी अनाज धोरे हो उसका पानी वेस्ट ना हो जो भी हम बीन्स या डाले रात को भीगोते हैं सुबह उसमें अगर थोड़ा पानी रेता है तो इस पानी का हम कीचन में उप्योग कर सकते हैं या फिर डाले दोने का पानी और जो भीगोने के पाद पानी बशता है उसका उप्योग घर के पेड़ पोदों में भी कर सकते हो अगर आपके घर में पोदे नहीं है तो आसपास में आपको कही पे भी पोदे दिखे आप ये पानी उसमें उप्योग करें इस तरह से पानी वेस्ट भी नहीं होगा और इसका उप्योग भी हो जाएगा Save water, save environment Thank you